अलू चिप्स को आप से लिए एक साल तक श्टोर करके रख सकते हैं बहुत ही टेस्ट्यों क्रिस्पी बनता है यह चिप्स तो इसे ट्राय जरूर करें और मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन को जरूर दबाएं तो चलिए देखते हैं इसे क सारे चिप्स को हम थोड़ा पतला पतला काट लेंगे बहुत ज्यादा मूटा नहीं काटना है चिप्स को इस तरह से धीरे-धीरे हम सारे चिप्स को काट लेंगे यह देखिए इस तरह से हमने काट लिया है आप देख सकते हैं कितना पतला है यह इसी तरह से सारे चिप्स को काट लेंगे और पानी में डालते जाएंगे ता कि चिप्स पाला नहीं पंड़े ये चिप्स के लिए हमें लाला लु का यूज करना है इस भात का धियान रहे हम तो बहुत ही टेस्टी बनेगा और काला नहीं पड़ेगा चिप्स कि तो यह सारे आलों को में काट लिया है एक बरत्ण में काट करके रख लिया है अब हमने ग्यास पर रख दिया एक बरतन में पानी करम होने के लिए दो आप वाल गया गया नमक अब हम इसमें डाल देंगे अब हम चिपस को ढ­ 가지 पानी में बहुत ज्यादा एक साथ नहीं डालना है जितना आयागा इस बरतन में हम ढलेगेкими स्टीक अश्चानuuuu बहुत ज्यादा टाइम नहीं रekना है घरम पानी में एक मिनट के लिए ममसे hrp March तो लच पलंगूधेगे तो आप चाहें तिसमें फूट कलर भी डाल सकते हैं ये लो फूट कलर उससे और भी अच्छा दिखेगा ये तो चीप्स जो हमारा है हो गया है अब हम इसे एक बरतन में निकाल लेंगे यहां पर हमने जाली वाला बरतन लिया है ताकि पानी जो अच्छी से निकल जाए इसका तो सारी चीप्स को हम निकाल लिए है अब हम इसे फैला देंगे सुखने के लिए इस चीप्स को हमें तभी बनाना है जब बहुत तेज दूप हो तभी अच्छा बनेगा नहीं तो चीप्स काला पड़ जाता है इसे एक साल तक आप आराम से श्टोर करके रख सकते हैं तो स सारे चीप्स को हम फेला देंगे अच्छे से और इसे दो दिन सुखाएंगे सेम प्रोसेस सेम दूसरा बैच भी कर लेंगे इसी तरह से सारे चीप्स को हम बगा लेंगे तो ये चीप्स को भी फेला देंगे दूप में तो ये देखिए सारे चीप्स हमारा बन गया है हम इसको फेला दिये हैं अब हम इसे दो दिन सूखने देंगे दूप में ये देखिए दो दिन बाद आप देख सकते हैं चीप्स कितना अच्छा सूख गया है और बिल्कुल काला नहीं पड़ा है एक तम वाइठ है तो हम इसे फ्रै करेंगे तो फ्रै करने के लिए हमने ए इसमें हम चीप्स डालेंगे आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये हुआ है चीप्स साइज में बिल्कुल डबल हो गया है ये तो इस तरह से सारी चीप्स को में फ्रै कर लेते हैं जितना हमें यूज करना है तो हम चीप्स को फ्रै कर लिया है आप चाहे तो इसमें चाट मसाला काला नमक मिर्च पॉर्टर भी स्प्रिंकल कर सकते हैं उससे और भी ज़िए बढ़ जाएगा या आप इस तरह से प्लेन भी यूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें नमक डाला हुआ है तो और भी टेस्ट लगता है यह तो एक बाट राय जारू करें रेसिपी को और रेसिपी तो लाइक से जरूर करें और मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें